हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Biography Diary में। उन्नीस सौ सड़सठ में रिलीज हुई सुनील दत्त स्टार Hamraaz ने बॉलीवुड में एंट्री लेने वाली vimmi को रातों रात स्टार बना दिया। 60 और 70 के दशक में पर्दे पर राज करने वाली actress vimi की खूबसूरती का हर कोई दीवाना था। फिल्म की कामयाबी से vimmi को करीब 10 फिल्मों में काम करने का मौका मिला। हालांकि शराब की लत, बढ़ते कर्ज और खराब फैमिली लाइफ ने vimmi का करियर बिगाड़ दिया और vimmi का अंत बेहद ही दर्दनाक हुआ था। फिल्मों में आने से पहले ही vimmi शादीशुदा थीं, लेकिन इससे उनके फिल्मी करियर पर कोई फर्क नहीं पड़ा। उनके पति का नाम Shiv Agarwal था, जो कलकत्ता के एक बिजनेसमैन थे। इस शादी से vimmi के घर वाले उनसे बेहद नाराज हो गए थे। खबरों की माने तो vimmi के पति उनके करियर में बहुत ज्यादा दखल देने लगे थे। उनके सास ससुर को भी फिल्मों में काम करना पसंद नहीं था। कहा जाता है कि vimmi के पति उन्हें काफी प्रताड़ित करते थे, यहाँ तक कि vimmi को कौन सी फिल्म करनी चाहिए या नहीं, ये सब vimmi के पति तय करते थे। पति की वजह से उनका स्टारडम कम होने लगा। आखिर में vimmi के पति ने अपने माता-पिता के कहने पर उनको तलाक दे दिया था। तलाक के बाद vimmi बिल्कुल अकेले रह गई थी। vimmi बेहद खूबसूरत थी, लेकिन उनकी एक्टिंग स्किल ज़्यादा अच्छी नहीं थी। फिल्म मेकर उनसे कतराने लगे और vimmi को फिल्में मिलना बंद हो गईं, जिससे vimmi के पास ना तो कोई इमोशनल सपोर्ट बचा और ना ही प्रोफेशनल। vimmi producer Jolly के साथ रहने लगी। Jolly ने उनकी मदद कम की और उनका शोषण ज़्यादा किया। vimmi इस कदर गुमनामी में चली गई थी कि उनकी कोई खोज खबर लेने वाला नहीं था। डिप्रेशन, करियर खत्म होने और माली हालत खराब होने की वजह से vimmi ने खुद को शराब के हवाले कर दिया। ये भी कहा जाता है कि आर्थिक तंगी के चलते vimmi ने खुद को वेश्यावृत्ति के हवाले कर दिया था और इससे उनका बचा करियर भी बर्बाद हो गया। आखिर में vimmi के लीवर ने काम करना छोड़ दिया। 22 अप्रैल 1977 में vimmi इस दुनिया को छोड़कर चली गईं। उस वक्त उनकी उम्र महज 34 साल की थी।